Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ कि जब बेबी होता है तो लोगों को ये कन्फ्यूज़न होता है, अगर आप formula milk दे रही हैं कि बच्चे को एक बार में कितना दूध देना चाहिए। कई लोगों का क्वेश्चन आता है कि मैम मेरा बेबी इतने मंथ का हो गया, मैं उसको कितना formula milk दे सकती हूँ। तो आज मैं ज़ीरो मंथ से लेके एक साल तक के बच्चों को आप कितना दूध पिला सकती हैं उस टॉपिक को क्लियर करूँगी मंथ बाय मंथ कि आप बच्चे को कितना दूध दे सकती हैं और इसमें क्या-क्या आपको कुछ सावधानियां भी रखनी चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे दूसरे चैनल वुमेन सर्किल को एक बार विजिट ज़रूर करिए। वहाँ पे आपको प्रेगनेंसी से रिलेटेड बहुत सारी जानकारियाँ मिलेंगी और वुमेन हेल्थ से रिलेटेड काफ़ी जानकारी मिलेगी। और मेरा एक चैनल और है हेल्थ क्लब के नाम से, आप उस चैनल पे भी एक बार विजिट ज़रूर करिए। पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पहले हफ्ते की कि जब बेबी हुआ है तो आपको कितना दूध देना है पहले हफ्ते में। उस टाइम पे अगर आप बच्चे को formula milk दे रही हैं तो आप 25 से 50 एम एल तक दे सकती हैं। कुछ बच्चे 25 एम एल ही पीते हैं उस टाइम में जब होते हैं तब, कुछ 50 तक पी लेते हैं। तो अगर आपका बेबी 25 एम एल भी पी रहा है तो आपको परेशान नहीं होना है, धीरे-धीरे बस उसको बढ़ाना है। और एक चीज़ का और भी ध्यान रखिएगा कि जब आप देना शुरू करें तो शुरुआत में उसको थोड़ा ही बनाइए ताकि वो ख़त्म हो जाए, आप दोबारा से बना लीजिए, क्योंकि अगर एक बार बच गया तो उस formula milk को दोबारा से यूज़ नहीं करना है, आपको उसको फेंक देना है। उसके बाद जब बेबी को दोबारा ज़रूरत हो आपको फ्रेश ही बनाकर देना है। कभी भी रखा हुआ formula milk आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना, ये बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। तो आपको 25 से 50 एम एल के बीच में आप अपने बच्चे को पहले हफ्ते में दूध दे सकती हैं। और बच्चे उसके लिए कुछ संकेत भी देते हैं, जब बच्चा भूखा होता है तो वो रोने लगता है या हो सकता है वो अपना हाथ मुंह में ले जाए, तो इस तरह से आप अंदाज़ा भी लगा सकते हैं कि बच्चा भूखा हो गया है और आपको दूध देना है। और अगर बच्चा कोई संकेत नहीं दे रहा है तब भी आपको हर 2 से 3 घंटे के बीच में बच्चे को दूध देना ही देना है। ये हो गई पहले हफ्ते की बात। अब दूसरे हफ्ते में आप 60 से 70 एम एल तक अपने बच्चे को दूध दे सकती हैं। मैं फिर वही कहूँगी कि अगर आपका बच्चा उससे कुछ कम पी रहा है या उससे कुछ ज़्यादा पी रहा है तो उसमें आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। हर बच्चे की भूख अलग-अलग होती है, किसी को कम भूख लगती है, किसी को ज़्यादा भूख लगती है। ऐसा भी हो सकता है कि एक दिन बच्चे ने 70 एम एल पिया, दूसरे दिन उसने 85 एम एल पिया। तो ऐसा हर किसी के साथ होता है, किसी दिन ज़्यादा भूख लगी, किसी दिन कम भूख लगी, इसलिए आपको एक ही दिन में इतना परेशान भी नहीं होना है। बस आपको ये कोशिश करनी है कि आप हर 2-3 घंटे पे बच्चे को दूध देती रहें। अब बच्चा जब आपका तीसरे हफ्ते में लग जाएगा तो तीसरे हफ्ते से लेकर लगभग 2 महीने तक आप अपने बच्चे को 70 एम एल से लेके 100 एम एल तक दूध आसानी से दे सकती हैं और बच्चा आराम से पी लेगा। कम ज़्यादा होता है तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है।
और हर दो दो घंटे पे आपको देना ही देना है दूध, इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिए। और जब बच्चे को दूध दीजिएगा तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा कि दूध ना बहुत ज़्यादा गर्म पानी में आप बनाएं formula milk और ना बहुत ही ठंडा पानी हो, क्योंकि बच्चे को फिर टेस्टलेस लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा। और बहुत तेज़ पानी अगर गर्म हुआ तो उसका मुंह भी जल सकता है। तो इसलिए बस एकदम हल्का गुनगुना पानी हो जो बच्चा आराम से पी ले। और जब बच्चा तीन महीने से लेके छः महीने के अंदर है, चाहे वो तीन महीने का हो या चार महीने का हो या पाँच महीने का हो, तो तीन से छः महीने का जो बच्चा है वो दो सौ से ढाई सौ एम एल दूध एक बार में पी लेगा। आपको बस हर दो घंटे पे, हर तीन घंटे पे, जिस तरह से आपका बेबी, आपको इतनी दिन में पता भी चल गया होगा कि उसको कितनी कितनी देर में भूख लगती है, आपको उस तरह से बराबर दूध देते रहना है। पूरे दिन में मिला के आपको लगभग लगभग नौ सौ एम एल तक दूध अपने बच्चों को पिला देना है। जब वो तीन महीने से लेके छः महीने के अंदर का है, आप उसको दिन में जितनी भी बार देती हैं अपने हिसाब से सेट कर लें कि दिन भर में वो इतना दूध पी लें। और जब बच्चा छः महीने से ऊपर का हो जाता है तो वो सॉलिड फूड लेना स्टार्ट कर देता है। तो ऐसे में उसकी दूध की ज़रूरत कुछ कम हो जाती है, लेकिन आपको दूध बिल्कुल भी बंद नहीं करना है, आपको दूध अभी भी कंटिन्यू रखना है। बस आपको ये करना है तब कि जैसे अभी तक ये था कि नौ सौ एम एल तक दूध एक दिन में बच्चे को पी लेना है, तब अगर आपका बच्चा छः सौ एम एल भी एक दिन में पी ले रहा है तो वो सही है। अगर आपका बच्चा इतना भी दूध नहीं पी रहा है दिन भर में तो आप उसी formula milk में उसको सेरेलैक बना के दे सकती हैं, या आप कोई ऐसा खाना और बना रही हैं जिसमें दूध की ज़रूरत हो, तो आप जो दूध बच्चे को पिला रही हैं उसी दूध में बनाइएगा। काउ या बफेलो milk नहीं यूज़ करिएगा सिक्स मंथ के बेबी के लिए। अगर आप कुछ बना रही हैं आप उसको formula milk में ही बनाइएगा, तो इससे बच्चे की जो दूध की कमी है वो पूरी होती रहेगी और बच्चा सॉलिड भी आसानी से ले लेगा। क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जब वो खाना शुरू कर देते हैं तो दूध बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, लेकिन आपको किसी ना किसी तरह से बच्चे को एक दिन में छः सौ एम एल के बराबर दूध देना ही देना है। अगर आपका बच्चा उससे ज़्यादा भी पी लेता है और साथ में वो सॉलिड भी ले रहा है सही तरीके से, तो आपको बिल्कुल जितना वो पी रहा है आराम से आपको उसको देना है। और जब बच्चा नौ महीने के ऊपर का हो जाता है तो वो और ज़्यादा सॉलिड चीज़ें लेना शुरू कर देता है। तो ऐसे में अगर वो दिन भर में पाँच सौ एम एल भी दूध पी रहा है तो उसके लिए इतना काफ़ी है। अगर उससे ज़्यादा पी रहा है तो बहुत अच्छी बात है, आपको बिल्कुल भी कम भी नहीं करना कि अगर वो सॉलिड खा रहा है उसके बाद भी वो अच्छे से फीड भी कर रहा है, दूध पी रहा है, तब भी आप उसको कम करें, तो ऐसा भी आपको नहीं करना है। और formula milk अगर आप अपने बच्चे को दे रही हैं तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि आप उसके बॉटल की सफाई बहुत अच्छे से करें। रोज़ बॉटल को बॉयल करना है अच्छे से। आप तीन चार बॉटल भी रख सकती हैं कि जैसे एक बार आपने बच्चे को पिलाया तो दोबारा से आपको देना है तो आप दूसरी बॉटल यूज़ कर सकती हैं। जैसे तीनों चारों बॉटल को आपने सुबह अच्छे से बॉयल कर लिया, ताकि आप ये ना हो कि कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर आपके पास एक ही बॉटल है, आपने दूध दिया, आप बॉयल नहीं कर पाए, उस टाइम बॉटल को अच्छे से साफ़ नहीं कर पाई, तो दोबारा बच्चा भूखा हो गया और आपने उसी बॉटल में दे दिया। तो आप ऐसा भी कर सकती हैं कि तीन चार बॉटल रखें और उसको सुबह में सारी बॉटल को अच्छे से साफ़ करके धुल के बॉयल कर लें, ताकि दिन भर आपकी वो बॉटल आराम से चल जाए। इससे आपको भी बहुत आराम रहेगा और बच्चे को भी कोई दिक्कत नहीं होगी। वरना जो बच्चे बॉटल वाला फीड करते हैं, कई बार ऐसा होता है कि सिर्फ बॉटल की सही से सफाई ना होने की वजह से बच्चों को पेट में इन्फेक्शन हो जाता है, लूज़ मोशन हो जाता है, बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो आप बॉटल की साफ़ सफाई का भी ध्यान बहुत ज़्यादा रखें। और आपको कौन सा formula milk लेना चाहिए तो इसके लिए आप अपने डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। आपके डॉक्टर जो सजेस्ट करें आप वो वाला formula milk अपने बच्चे के लिए ले सकते हैं। और आप ये भी ध्यान रखें कि जो बॉटल का जो निप्पल हो, निप्पल का छेद बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा बड़ा छेद होगा तो दूध के साथ साथ उसमें हवा भी बहुत ज़्यादा बच्चे के पेट में चली जाएगी, तो इससे बच्चे को गैस भी बहुत ज़्यादा बन जाती है। इसलिए जो बच्चे बॉटल वाला दूध पीते हैं अक्सर उनको ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा गैस बनती है, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। और जब बच्चे की बॉटल खाली होने वाली हो आपको तुरंत निकाल लेना है जैसे ही खाली हो, वरना वरना बच्चा खाली बॉटल मुंह में लगाए रहेगा, पीता रहेगा और उससे बहुत सारी हवा उसके पेट में चली जाएगी, जो बच्चे के लिए नुकसानदेह हो सकती है, उसके पेट में दर्द हो सकता है। तो अगर आप अपने बच्चे को formula milk दे रही हैं तो इन छोटी-छोटी बातों का भी ध्यान रखिएगा। आई होप कि आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे कि आपको formula milk देना है, किस मंथ के हिसाब से कितना देना है, देते टाइम क्या-क्या सावधानियाँ रखनी है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें।